नमस्कार, मैं हूं praveen gautam. भतेरे एग्जिट पोल गलत साबित हुए, फिर क्यों इतना इतरा रहे हैं? ग्राउंड पर देखकर जिन्हें गोदी मीडिया के पब्लिक नारे लगाती है, वो यूट्यूब पत्रकारों का मजाक उड़ा रहे हैं। एग्जिट पोल के आंकड़े दिखाते हुए sudhir chaudhary और Anjana Om Kashyap ने यूट्यूब पत्रकारों का जिस तरह मजाक उड़ाया, उनकी हर बात का इस वीडियो में जवाब दिया जाएगा। साथ ही एग्जिट पोल की पोल भी खोली जाएगी। जिस एग्जिट पोल को लेकर अभी से इतने उतावले हो गए हैं, इतने बौखला गए हैं, एग्जिट पोल को ही जनादेश मान लिया है, ऐसे पत्रकारों को आईना दिखाया जाएगा इस वीडियो में, क्योंकि यूट्यूब पत्रकारों पर भड़ास समझ नहीं आती। क्या कोई जनादेश, क्या कोई एग्जिट पोल अब पत्रकारिता का पैमाना बनेगा? पत्रकार का काम होता है सवाल पूछना, सरकार की जवाबदेही तय करना, जनता के मुद्दे उठाना, बेरोजगारी, महंगाई, तमाम मुद्दों पर जनता की आवाज बनना, विपक्ष की आवाज बनना। वो काम जब मीडिया वालों ने छोड़ दिया है तो क्या इस बात का दर्द है कि लोग Ravish Kumar, Ajit Anjum, अभिसार शर्मा और यूट्यूब पत्रकारों को आपसे ज्यादा देखते हैं, आपसे ज्यादा पसंद करते हैं? आपके हिस्से जब आलोचना आती है तो उनके हिस्से प्यार आता है। जो काम देश की मेन स्ट्रीम मीडिया को करना चाहिए, उसे लेकर बहुत सारे यूट्यूबर्स की दुनिया भर में तारीफ की जाती है। क्या इस बात का दर्द है जो एग्जिट पोल को आधार बनाकर sudhir chaudhary और Anjana Om Kashyap ने यूट्यूब पत्रकारों का मजाक उड़ाया? और एग्जिट पोल पर इतना क्या इतराना, एग्जिट पोल का आपका इतिहास भी दिखाएंगे और जिस तरह आप नतीजों के बाद खुन्नस में आ जाते हैं वो भी आपको याद दिलाएंगे। पहले बात करते हैं किस तरह मजाक उड़ाया गया यूट्यूब पत्रकारों का, जो दिखाता है कि कितनी जलन है यूट्यूब पत्रकारों के व्यूज को लेकर। एग्जिट पोल के आंकड़े दिखाते हुए sudhir chaudhary यूट्यूब पत्रकारों पर कटाक्ष करते हैं और कहते हैं, अंजना, आज ये जो एग्जिट पोल के नतीजे हैं ये उन तमाम यूट्यूबर्स के लिए भी बड़े डिप्रेशन वाले नतीजे होंगे। आज वो सारे यूट्यूबर रात को डिप्रेशन में चले जाएंगे जो लगातार अपने वीडियोस के जरिए ये माहौल बना रहे थे। सोशल मीडिया पर जो एक माहौल बनाया गया वो व्यूज़ का एक माहौल बनाया गया। कांग्रेस पार्टी व्यूज़ की एक लिस्ट जारी किया करती थी। देखिए राहुल गांधी के वीडियो को इतने व्यूज़ मिले और यूट्यूबर अपने व्यूज़ बताते थे कि हमें इतने व्यूज़ मिले हैं, और एक ऐसी लहर चलाने की कोशिश की जैसे कि अंदर ज़मीन पर प्रधानमंत्री modi के लिए एक बड़ा नेगेटिव माहौल है और लोग बड़े परेशान हैं, संविधान खतरे में आ गया है, हमारे सारे इंस्टीट्यूशन खतरे में आ गए हैं, बड़े-बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया है, इससे लोग बड़े नाराज़ हैं। अर्थव्यवस्था, बेरोजगारी, ये सारे जितने मुद्दे थे, लोकतंत्र खतरे में आ गया है, आज़ादी हमारी खतरे में आ गई है, ये हमारे आखिरी चुनाव होंगे। अगर ऐसा हो गया, अगर प्रधानमंत्री जीत गए तो अब ये सारे लोग क्या करेंगे? अब उन्हें अपनी अगली वीडियो की स्क्रिप्ट लिखनी शुरू कर देनी चाहिए। उनके लिए एक नया आइडिया अब उनको मिल गया है। तो sudhir chaudhary कहते हैं कि आज बहुत सारे यूट्यूबर्स को नींद नहीं आएगी। अरे भैया, क्यों नींद नहीं आएगी? मान लीजिए आपका एग्जिट पोल सही भी साबित हो गया तो नींद क्यों नहीं आएगी?
क्या आपकी तरह जमीन से समझौता किया है? क्या किसी पार्टी का हारना या जीतना पत्रकारिता का पैमाना है? क्या किसी पार्टी की जीत से गलत सही हो जाता है? चंडीगढ़ मेयर चुनाव में जो हुआ, कई राज्यों में जिस तरह सरकार गिराई गई, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर जिस तरह सवाल खड़े होते हैं, तमाम वो मुद्दे जो जनता से जुड़े हैं, क्या किसी पार्टी की जीत से वो मुद्दे खत्म हो जाते हैं? पत्रकार का काम किसी पार्टी को जिताना या हराना नहीं होता। पत्रकार का काम होता है जनता के मुद्दे उठाना, चाहे किसी की सरकार आए और चाहे किसी की सरकार जाए। आपकी तरह चाटुकारिता वाले सवाल करना पत्रकारिता नहीं होता है। आपकी तरह नेताओं के इंटरव्यू गिनवाना पत्रकारिता नहीं होता है। कोई बड़ी घटना होने पर जनता को ही जिम्मेदार बताना पत्रकारिता नहीं होता है। देश के बेरोजगारों को सरकारी नौकरी को लेकर निकम्मा बता देना पत्रकारिता नहीं होता है। पत्रकारिता होता है बेरोजगारी को लेकर सवाल करना कि सरकार पांच साल में फला भर्ती पूरी क्यों नहीं हो पाई। क्या sudhir chaudhary आपने कभी pm modi का नाम लेकर सवाल पूछने की हिम्मत दिखाई है, जो आज आप यूट्यूब पत्रकारों का मजाक उड़ा रहे हैं? इस बात की जलन है कि आखिरकार ये यूट्यूब पर भी आपसे ज्यादा पत्रकारिता का झंडा क्यों बुलंद कर रहे हैं। और Anjana Om Kashyap क्या कहती है? sudhir chaudhary जब ऐसे बेशर्म बोल बोलते हैं, अपनी भड़ास निकालते हैं, खुन्नस निकालते हैं, तो अंजना मजाक उड़ाते हुए कहती हैं, छोड़िए इन सबको, इनको क्या स्पेस देना आज तक जैसे बड़े चैनल पर। मतलब यूट्यूब पत्रकारों को लेकर बात होती है और अंजना कहती है कि इनको क्या स्पेस देना, हमारा इतना बड़ा चैनल है, उस पर क्यों बात की जाए इनके बारे में। अरे मैडम, Ravish Kumar आपके जितने बड़े चैनल में ही नौकरी करके गए हैं, Ajit Anjum आपसे ज्यादा बड़े पद पर थे आपके चैनल में भी और तमाम मीडिया चैनल में। अभिसार शर्मा भी आपसे बड़े पत्रकार हुआ करते थे। तो जिन चेहरों का आप मजाक उड़ा रही है वो टीवी के पर्दे पर भी कभी आपके सीनियर हुआ करते थे। कम से कम उस बात का लिहाज करना चाहिए। और किस एग्जिट पोल को लेकर मजाक उड़ाया जा रहा है? जो एग्जिट पोल कई बार किरकिरी करा चुका है, वो अलग बात है कि आप लोगों को महसूस नहीं होती। उदाहरण के तौर पर इसी एग्जिट पोल का ये आप ग्राफिक्स देखिए जरा। ये कौन सा आंकड़ा है कि तमिलनाडु में कांग्रेस 9 सीट पर चुनाव लड़ रही है और पब्लिक सवाल उठा रही है कि 13 से 15 सीटें कांग्रेस की कैसे दिखाई जा रही हैं। बताइए ये एग्जिट पोल में कैसे संभव हो सकता है? तो ऐसे एग्जिट पोल दिखाए जा रहे हैं। और दूसरा इतिहास याद दिला रहे हैं विपक्षी नेता संजय सिंह ने यह वीडियो शेयर किया जिसमें दिखाया गया है कि आपके चैनल ने ही बंगाल में क्या एग्जिट पोल दिखाया था। बीजेपी की 130 से ज्यादा सीटें दिखाई थी और उसके बाद क्या हश्र हुआ, 77 सीटें आई, मतलब आधे पर जाकर मामला टिका और आप इस एग्जिट पोल को लेकर इतना इतराते हैं। संजय सिंह आज तक के एग्जिट पोल का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं, आज तक के स्टूडियो में चीखते चिल्लाते बीजेपी की सरकार बनाते ये पत्रकार तो आपको याद होंगे। आज तक एक्सिस माई इंडिया ने बंगाल में बीजेपी को 160 सीट देकर सरकार बनवा दी थी। भाजपाई लड्डू भी बांट रहे थे, आई आधे से कम 77 सीट। modi को अब दे रहे 400 सीट, यानी आएंगी 200 से कम।
राजनीतिक पार्टियों और कार्यकर्ताओं से अपील है, अंतिम वोट की गिनती होने तक सिर्फ मतगणना पर ध्यान दें। तो विपक्षी नेता आपको आईना दिखा रहे हैं आपके पुराने एग्जिट पोल दिखाकर। क्या आप लोगों ने माफी मांगी? आपका तो इतना बड़ा चैनल है तो कम से कम बड़ा दिल दिखाते हुए माफी मांगनी चाहिए थी कि भैया हमसे गलती हो गई, गलत एग्जिट पोल दिखा दिया। लेकिन आप यूट्यूब पत्रकारों का मजाक उड़ा रही हैं। जहां तक बड़े चैनल की बात है, अंजना मैडम, माना कि आपका चैनल साधन संपन्न है, बुलेट से भी चुनाव कवरेज करा सकता है और हेलीकॉप्टर की सर्विस भी दे सकता है, लेकिन हवा हवाई पत्रकारिता छोड़कर, एसी कमरे छोड़कर, चाहे आप हेलीकॉप्टर से जनता के बीच जाएं, लेकिन जब आप ग्राउंड पर उतरते हैं और गोदी मीडिया के नारे लगते हैं, गोदी मीडिया गो बैक के नारे लगते हैं, आपने अनुभव किया होगा, आपके साथ कई बार ऐसा हुआ, तो क्या आप जनता को वो अकड़ दिखा सकती हैं कि हमारा बड़ा चैनल है, आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं? क्योंकि आपने खुद एक बार कबूला था कि पत्रकारिता रेंगने लगी है, पहले मैनेज होती थी लेकिन अब रेंगने लगी है और ये बात स्वीकार नहीं की जा सकती। तो बड़े चैनल को लेकर आखिरकार क्या घमंड दिखाना, और कम से कम अपने सीनियर का सम्मान करना चाहिए। और sudhir chaudhary, आप कैसे पत्रकार हैं, लोगों के डिप्रेशन में जाने की बात करते हैं, आपकी चाहे विचारधारा मिले न मिले, आप किसी की सेहत के बारे में ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि कई दिनों तक नींद नहीं आएगी, डिप्रेशन में चले जाएंगे? क्या आपने ऐसा व्यक्तिगत अनुभव किया था दिल्ली चुनाव को लेकर? क्योंकि आपने अरविंद केजरीवाल की जीत के बाद दिल्ली की जनता को मुफ्तखोर बता दिया था और बहुत सारे वीडियो आपने बना दिए थे मुफ्त की योजनाओं को लेकर। जब लेकिन बीजेपी ने मुफ्त की योजनाएं शुरू की तो उन्हें जन कल्याण की योजनाएं बताया, और इसे कहते हैं गोदीगिरी। पत्रकारिता उसको नहीं कहते जो आप करते हैं, पत्रकारिता उसको कहते हैं जो Ravish Kumar, Ajit Anjum, अभिसार शर्मा, साक्षी जोशी और हम जैसे बहुत सारे पत्रकार कर रहे हैं। चुनाव के नतीजे अब पत्रकारिता का पैमाना कभी नहीं बन सकते। पत्रकारिता का धर्म होता है जनता के मुद्दे उठाना, और उनसे जलन की बजाय आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप जनता का दिल कैसे जीत सकते हैं। चुनाव कोई जीते कोई हारे, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये बात तय नहीं करेगी कौन बड़ा पत्रकार है। और सबसे पहले अगर 4 जून को आपका एग्जिट पोल गलत साबित होता है, बात सिर्फ बीजेपी की जीत नहीं की नहीं है, जितने सीटें आपके एग्जिट पोल ने दिखाई हैं तो उस मार्जिन को भी अगर मान लिया जाए, उस मार्जिन को भी माफ किया जाए, अगर बहुत गलत साबित होता है, अगर 20 सीट नीचे आती है तो क्या आप माफी मांगेंगे? हम जैसे पत्रकारों ने कभी दावा नहीं किया कि बीजेपी नहीं जीतेगी, कभी यह दावा नहीं किया कि फलां पार्टी की इतनी सीटें आने जा रही हैं। हम जैसे पत्रकारों का काम होता है जनता के सवाल उठाना, जनता के मुद्दे सरकार तक पहुंचाना, सरकार की जवाबदेही तय करना। चुनाव कोई जीते कोई हारे, आगे भी ऐसा करते रहेंगे और आप जैसे लोग यूट्यूब पत्रकारों से ऐसे ही जलते रहेंगे। आप sudhir chaudhary, Anjana Om Kashyap के इस तरह पत्रकारों का मजाक उड़ाने पर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।